असलाम उलैकूं, हेलो एप्रिवन, वेल्कम टू टू चानल, आज हम बहुत ही टेस्टी अक्खा मसूर कीमा बिर्यानी की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, I hope आप लोगों को पसंदाए, चलिए इसे बनाते हैं, इसके लिए हमें कडाई लिए हैं, कडाई में 8-10 टेबल स्पून और 4 मेडियम साइज के लिए हैं, और पहले हमें प्यास को फ्राय करके लेना है, यह देखी इस तरह से जब बिर्यानी की प्यास की तरह फ्राय हो जाएगी, तो इसमें से आधी प्यास को हमें निकाल कर लेना है, दूसरी साइड हम ये एक कप अख़्ा मसूर को भिगो के र इसको पहले अच्छे से धोकर आप लीजिए और इसमें दो कब पानी एड़ किये हैं एक चमस हल्दी पाउडर आधा चमस नमक और चार हरी मिर्च को एड़ करके हम इसको बॉइल करने के लिए रखेंगे गलाने के लिए एक साइट रद देंगे ये देखे हमारी दाल भी पक इसकाल लेंगे आधी और इसी प्याज में हम एक टेबल स्पून जीरा एड़ कर देंगे और फ्राय करेंगे और दूसरी साइड हम तीनसो पचास गिराम तक कीमा है इसको अच्छे से धोकर लिये हैं और अब यही कीमा हम उस फ्राय प्याज में आड़ कर देंगे जाया यह देखिए कीमा मीडियम हाइफ फ्लेम पे अच्छे से हम भून रहे हैं और जब इसका अधीश kommt रहा है और उसे ओिल भी ने कल रहा है कृमा और अब इसमें मसाले अड़ करेंगे और एक चमच अद्रक लेसन का पेस्ट एड़ करेंगे, हम घर के ही मसाले इसमें डालेंगे, आधा चमच हल्दी पाउडर एड़ किये हैं, एक चमच धनिया जीरा पाउडर एड़ करके भून कर लेंगे, इस तरह से अच्छे से भूनने से अद्रक लेसन की 25 में खतम हो जाए और इसके बाद हम दो चमच लाल मिट्च पाउडर डालेंगे, नमक और मिल्च आप अपने टेस्ट की हिसाब से डालेंगे, और एक चमच नमक डालेंगे, और एक चमच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, और अच्छे से मिक्ट करेंगे, और चार हरी मिल्च को डालेंगे, और दूसरे साइड ये देखे अख्षा मसूर भी गल गया है और अख्षा मसूर का पानी सुखा लेंगे और दूसरी साइड हम चावल को बॉयल करके ले रहे हैं जिस तरह से बिरियानी के चावल को बॉयल करते हैं एक बरतन में पानी एड किये हैं और उसमें नमक डाले हैं और यह बासमती चावल को हम एक घंडा पहले भीबो के रखे थे यह देखिए दूसरे साइट कीमा हमारा अच्छे से भुन गया है और पक गया है और उससे ऑईल भी निकल रहा है और अब हम इसमें तीन मीडियम साइज की टमाटर को बारिक कट करके आड़ कर देंगे और आड़ कर देंगे और यह देखिए अक्खा मसूर का पानी भी अच्छे से सूख रहा है और यह पानी में बॉइल आ रहा है और अब इसमें हम चावल एड़ कर देंगे और मिक्स कर लेंगे और एक कनी तक हमें इसे पकाना है यह देखिए बहुत ही अच्छे से चावल बॉ कीमा भी पक गया है फुरी तरह से और चावल भी दूसरे साइड बॉइल हो रहे हैं और अब हम इसको एक चन्नी में निकाल लेंगे एक गनी तक पकने पर और थर बिचा कर हम ये बिर्यानी को दम देंगे नीचे साइड हम चावल की थर डालें इसके बाद एक थर अखा मसूर की डालेंगे इसके बाद इसके बाद इस पर चावल एट करेंगे दो चमजबर के चावल की थर बिचाने के बाद इस पर पिर कीमे की थर बिचाएंगे ये देखिए इस तरह से एक थर कीमा और एक थर अखा मसूर हम एड़ करेंगे इसके बाद हम चावल एड़ करेंगे पिर से अखा मसूर एड़ करेंगे पिर चावल एड़ करेंगे इसके उपर और पिर कीमे की थर एड़ करेंगे दो थर कीमा दो थर अका मसूर इस तरह से चार थर हम बिचाएंगे और अब इसके उपर हम चावल कितर बिचाएंगे और हम इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए घी एड़ कर रहे हैं बहुत ही टेस्टी अक्खा मसूर कीमा बिरियानी बनके तयार हुई थी और अब इसके उपर तरीवी प्यास डालेंगे और हरादनिया और उधिना को चॉप करके बारी कट करके डाल जेंगे डखकन डखकर लो फ्लेम पर पांच-दस मिनट के लिए दम देंगे और दूसरे साइड हमें कूकर ले रहे हैं और इसमें एक चमच तेल डालेंगे तेल गरम होने पर एक चमच जीरा डालेंगे और आठ दस लईसम की खलियों को कूट कर हम डाल रहेंगे आलू और टमाटर की चट्मी हम बना रहे हैं इस प्लॉग और ग्रियानी के साथ और इसके साथ टमाटर को डाल कर अच्छे से भून लेंगे और बस इसमें हल्दी और नमकी डालना है और आदा कप ग्रून कर इसमें आदा कप पानी डाल कर कूकर की सीटी हमें लेना है यह देखे आलू हमारे अच्छे से गल गया है और टमाटर भी मिक्स हो गया है क्यूंकि हम टमाटर का छिलका पहले से निकाल लिये थे इस तरह से इस आलू की चट्मी को हम बनाये हैं और दूसरी साइड मिक्सर के जार में हरी मिल्च, लैसन और हराधनिया डालकर पानी डालकर हम एक चट्मी तयार किये थे और इस आलू और टमाटर में उस चट्मी को हम मिक्स कर रहे हैं और ये चट्मी थोड़ी पतली बनाएं और दूसर वालू टमाटर की गीली चटने बनके तयार हुई थी I hope आप लोगों को आज की अमारी रेसी पसंद आये तो लाइब शेर और सब्सक्राइब कीजिए